हेलो दोस्तों श्वागत है आपका शमीर इस्टिल आर्ट घाजियाबाद में आप देख सकते हैं कमल हाइडरोलिक कैसे बनती है हम आपको सिखाएंगे कुछ भी नहीं है इसको बनाने में हम आपको step by step बताएंगे इसको कैसे बनाना है इसकी पंखडियां कैसे मोडनी आपको इसके लिए क्या करना है हम आपको एक एक चीज बताएंगे बड़े आसानी से इसकी पंखडियां मुड़ जाती है कुछ भी नहीं है इसको मोडने में इसको कैसे घुमाना है बहुत ही आसान है गेर बकसा हम आपको बताएंगे कहां मिलेगा मोटर हम आपको बताएंगे कहां मिलेगी हम आपको फूल डिटेल के साथ एक एक चीज अपनी साइड पे हम आपको अपलोड करेंगे आपको दिखाएंगे आपको बड़े अच्छे तरीके से को देखना और समझना है को कमाल हाय ड़ोली गोदम आप चुमारे यहां से खरीद भी सकते हैं आप यहां हमारे आ आके टरेन भी हो सकते हैं फीचर अब आप के काम आईगा लेकिन हमारे यहां जो वैल्डर का काम ऑसे जो वैल्डिंग करते हैं इखिशन प Android आप बिल्कुल आशानी से बना सकते हैं इसका आपको पहले डबा बनाना है आप देख सकते हैं यह डबा इसका मैं पहले आपको यह बनाना है इसको अंदर बाहर कैसे बनाना है मैं आपको पूरी वीडियो डिटेल में डालूंगा यह चकरा कैसे बनाना है इसकी भी आपको ड कैसे बनती है प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्क्राइब करें आपका बहुत ही आशान होगा ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देखें उनको तजुर्बा हो कि कमल हाइडोलिक ओल जैमाला थीम प्रिशर वाली कैसे बनती है ना आपको एक एक चीज डिटेल में बताऊंगा यह कैसे बनती है इसको कैसे बनाना है आपको यह इसके पत्ते हैं छोटे-छोटे बहुती असानी के साथ बनते हैं इतनी बड़ी नहीं है इसमें कुछ आपको परिशानी होगी यह बिना उठने वाली एकदम सिंपल हम आपको प्रिशर वाली भी बनानी करें कमल हईडली गोधाम गाजियाबाद हम आपको बताइंगे पहले सिसे पर नानी हैं क्या बनाना है नीचे से स्टार्ट करना है उपर से बनानी स्टार करनी है हम आपको एक एक करके सब सिखाएंगे आप प्लीज मेरी वीडियो देखते रहना एक एक करके इसमें कितना समान लगता है और क्या क्या है मैं आपको यही बताऊंगा इसमें कितना लोहा लगता है कितना किलो लगता है कितने वाट की मोटर लगती है आपको सब चीज़ सिखाऊंगा एक एक करके आराम राम से प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्क्राइब करें शमीर हाइडोली गोदाम गाजियाबाद आप मेरी वीडियो देखते रहें मैं आपको सब सिखाता रहूंगा